संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या पढ़े होंगे, लेकिन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन हमारे सामने क्या बनता है, क्या शून्य एक sam sankhya है? शून्य एक sam sankhya है। अगर शून्य sam sankhya है तो सबसे छोटी sam sankhya क्या होगी? तो सबसे छोटी sam sankhya बताना है। अगला क्वेश्चन बनता है, क्या ऋण पूर्णांक sam sankhya या विषम संख्या या भाज्य संख्या या भाज्य संख्या आखिर क्या है जो ऋण पूर्णांक होता है? हम लोग तो मान लेते हैं कि sam sankhya क्या है कि कोई भी पूर्णांक जो 2 से विभाजित हो जाता है उसे हम sam sankhya कह देते हैं। ठीक है। विषम संख्या क्या होता है कि विषम संख्या कोई भी पूर्णांक जो 2 से विभाजित न हो उसे विषम पूर्णांक कह देते हैं। भाज्य और अभाज्य क्या होते हैं कि भाज्य संख्या वह संख्या होती है जिनके 2 या 2 से अधिक गुणनखंड हो सके, जो स्वयं तथा एक के अतिरिक्त अन्य किसी संख्या से विभाजित हो जाए, है ना। तो यहाँ पर अगर हम किसी पूर्णांक को लें तो ऋणात्मक भी हमारा ऋण पूर्णांक भी होता है, और 0 और 1 को लेकर ये क्या होता है कि ऋणात्मक 0 और धन पूर्णांक को लेकर एक पूर्णांक बनता है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो क्या ऋण पूर्णांक sam sankhya या विषम संख्या या भाज्य संख्या अभाज्य संख्या होती है? अगला क्वेश्चन बनता है, देखिए क्या शून्य एक भाज्य संख्या है कि अभाज्य संख्या है? अब ये क्वेश्चन मतलब कन्फ्यूज़न बना देता है। चलिए कोई बात नहीं, अगर कन्फ्यूज़न बना देता है तो हर कन्फ्यूज़न का सॉल्यूशन है। तो इस वीडियो में सभी प्रकार के कन्फ्यूज़न को दूर किया जाएगा और सभी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा। अगर आपको इस क्वेश्चन, ये चारों क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में लिखिए, अगर ना पता हो तो ये वीडियो को मिस मत करिएगा, पूरा देखिए। और एक कहानी आपको सुनाना चाहेंगे कि एक स्कूल में डीएम साहब आते हैं और किसी टीचर से पूछ देते हैं, शायद आप लोगों ने न्यूज़ पढ़ा भी होगा कि भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या क्या होता है। तो टीचर साहब को पता नहीं होता है कि भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या क्या होती है, है ना। तो ये किसी के साथ मत हो, अगर नहीं होगा कब कि आप पढ़े रहेंगे, जब आप पढ़े रहेंगे तो सबका आंसर दे देंगे कि भाज्य संख्या अभाज्य संख्या क्या होता है। और ये नंबर सिस्टम का सबसे बेसिक रूल है, सबसे बेसिक मतलब जड़ है। अगर इसके बारे में आप नहीं जानते तो मैथ के बारे में आप कुछ नहीं जानते। चलिए आगे हम लोग बताते हैं इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। तो MATH GURU 10 पर आपका मैं स्वागत करता हूं और आज ये वीडियो सभी के लिए नॉलेजबल होने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए कि 13 प्रकार की संख्या का अध्ययन हम लोग करने वाले हैं। धन पूर्णांक, purn sankhya, ऋण पूर्णांक, पूर्णांक, sam sankhya, विषम संख्या। सातवां में क्या है कि भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, सहभाज्य संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या, काल्पनिक या अवास्तविक संख्या। चलिए वीडियो तो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन अगर आप लोग समय देंगे तो ज़्यादा सीखेंगे। चलिए तो वीडियो लंबा होगा लेकिन सभी के लिए नॉलेजेबल होगा और कुछ अच्छा सीखना होगा, कुछ अधिक सीखना होगा, कुछ या कुछ सबसे बेहतर सीखना होगा। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और एक एक स्टेप को समझ लीजिएगा, क्योंकि रटना नहीं है, हमको समझना है, ताकि पढ़ो ऐसे कि दूसरों को भी पढ़ा दें। और यार एक बात कहना चाहेंगे, अब तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गलत बात है यार। एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता ही है। और वीडियो के लास्ट में अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। और एक बात और कहना चाहेंगे, अगर किसी भी स्टूडेंट को या कॉम्पिटिटर को अगर कंप्यूटर का वीडियो या CCC या IBPS PO या दिल्ली पुलिस, यानी सब में कंप्यूटर तो पूछ रहा है, और जल्द ही हमारे चैनल पर कंप्यूटर की वीडियो को भी अपलोड किया जाएगा, जिसमें क्विज़ कराया जाएगा, प्लस थ्योरी होगा, प्लस क्या होगा कि नंबर सिस्टम से जितने भी binary number system, decimal number system, octal number system, hexadecimal number system, इन सभी के बारे में विस्तृत बताया जाएगा और इसके बारे में सभी जो क्वेश्चन बनते हैं सबके बारे में अध्ययन कराया जाएगा और हल कराया जाएगा। तो इन सब वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगला हम लोग का क्या है, पहला ही है, पहला संख्या है कि धन पूर्णांक। अब धन पूर्णांक क्या होता है, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि प्राकृतिक संख्याएं या प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्याएं या प्राकृतिक संख्या धन पूर्णांक कहलाती है। अब ये प्राकृतिक क्या हो जाएगी, अगर हम आप लोगों को बोले कि किसी पेड़ पर चिड़िया बैठी है, उस पेड़ पर चिड़िया को काउंट करो, गिनो, तो आप क्या कहेंगे, 1 2 3 4। कोई व्यक्ति कहेगा, हम भी कहेंगे कि 1 2 3 4। कोई जीरो से तो स्टार्ट नहीं करेगा। तो 1 2 3 4 क्या है, हमारा प्राकृतिक then है, हमारा प्राकृतिक then है, कुदरती then है। मतलब कोई व्यक्ति वस्तु को हम लोग 1 2 3 4 ऐसे काउंट करते हैं। तो कहने का मतलब वही है कि प्राकृतिक संख्या या प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या या प्राकृतिक संख्या धन पूर्णांक कहलाती है। चलिए अब अर्थात सीधा सीधा हम बोल सकते हैं कि गणना में, मतलब गिनती कर रहे हैं तो गणना में गिनती में प्रयोग की गई संख्या को धन पूर्णांक कहते हैं। अब यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल दे दिया जाए तो एग्जाम्पल क्या होता है कि 1 से लेकर अनंत तक प्राकृतिक संख्या हमारा 1 2 3 4, अब जहाँ तक काउंट करिए गिनिए, तो एग्जाम्पल में क्या हो जाएगा, 1 2 3 4 5, अब डैश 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 कहाँ तक, अनंत तक। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये प्राकृतिक संख्या हो जाएगी। मतलब गणना में या गिनती में प्रयोग की गई संख्या को हम क्या कहते हैं, धन पूर्णांक कहते हैं। तो 1 2 3 4 अनंत तक। चलिए अब दूसरा हम लोग का क्या बढ़ना है, दूसरा हेडिंग क्या है कि purn sankhya. आगे आ जाते हैं हम यहाँ पर, purn sankhya के किसे कहते हैं। अभी हम लोगों ने काउंट किया, अभी हम लोगों ने एक संख्या मतलब पेड़ पर बैठी चिड़ियों को काउंट किया कि 1 2 3 4 5। चलिए अब हम लोग क्या किए कि 9 तक जाकर रुक गए, है ना। जब शून्य की खोज नहीं हुआ था तो हम लोग 10 कैसे लिखते हैं, फिर से 1 2 3 4 काउंट करिए। तो अब क्या हुआ कि अगर शून्य आ गया तो ये purn sankhya बन गई, मतलब किसी भी संख्या को पूर्ण करने के लिए हम शून्य का प्रयोग कर देते हैं। तो यहाँ पर अगर परिभाषा देखें तो शून्य सहित धन पूर्णांक। अब धन पूर्णांक को हम लोग क्या लिखते हैं कि आई प्लस लिखते हैं, मतलब धनात्मक संख्या। अब आई प्लस मतलब 1 2 3 4 डैश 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 अनंत तक। तो शून्य सहित धन पूर्णांक को purn sankhya कहते हैं। यहाँ पर purn sankhya का तो ये डेफिनेशन हुआ। अब अर्थात अपनी भाषा में हम लोग आते हैं, तो अपनी भाषा में आते हैं तो क्या होता है कि शून्य तथा प्राकृतिक या गणन संख्या को मिलाकर purn sankhya बनता है कहते हैं। तो यहाँ बात करें शून्य, तो शून्य सहित, तो शून्य सहित यहाँ पर एग्जाम्पल देखें तो क्या हो जाएगा शून्य। उसके बाद अगला क्या है कि धन पूर्णांक, तो धन पूर्णांक तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि 1 2 3 4 5 6 डैश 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 डैश। ये तो मतलब सिंपल है, है ना, कि धन पूर्णांक purn sankhya, ये तो सभी लोग जानते होंगे। तो अगर नहीं जानते हैं तो ये वीडियो को देखिए एंड तक। और अगला जो भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, इसमें कन्फ्यूज़न जो होगा उसमें कन्फ्यूज़न को दूर किया जाएगा। तो चलिए अगला हम लोग टाइप बढ़ते हैं कि purn sankhya के बाद क्या आ जाता है हमारा ऋण पूर्णांक। चलिए ऋण पूर्णांक को देखते हैं। अगला तीसरा क्या हम लोग का ऋण पूर्णांक, हम लोग का हेडिंग होगा, मतलब तीसरा संख्याओं का प्रकार होगा ऋण पूर्णांक।
और ऋण पूर्णांक।
अब ऋण पूर्णांक क्या होता है, यदि आपसे कहा जाए कि दिन का उल्टा रात होगा, है ना, तो इसी तरह क्या हुआ कि जो हम लोग का धनात्मक पूर्णांक हुआ तो प्राकृतिक संख्या क्या होता है 1 2, तो धनात्मक पूर्णांक क्या होता है कि +1 +2 1 2 3 ऐसे जाता है। अब इसके उल्टा की बात करें तो मान लीजिए किसी के पास 5 रुपया है और कोई 5 रुपया उधार में चल रहा है तो -5 में चल रहा है, कोई +5 में चल रहा है, तो इसका जस्ट विपरीत है ना। तो क्या हुआ कि जो ऋणात्मक पूर्णांक है वो जस्ट धनात्मक के विपरीत में आ गए। तो ऋणात्मक संख्याओं को या ऋणात्मक पूर्णांक, हम लोग का डेफिनेशन क्या होगा कि ऋणात्मक संख्या ऋणात्मक पूर्णांक को ऋण पूर्णांक कहा जाता है। ये तो सिंपल सिंपल बात हो गई। अब हम लोग अपनी भाषा में आ जाते हैं, मतलब कहेंगे क्या है कि शून्य से छोटी पूर्णांक, शून्य से छोटी संख्या, तो शून्य से जब छोटी सब जब नीचे आएंगे शून्य से तो सब संख्या माइनस में आएगा ना। तो क्या होगा कि शून्य से छोटी पूर्णांक को ऋण पूर्णांक कहते हैं। इसे माइनस आई, आई पर माइनस से व्यक्त किया जाता है, है ना। अब अगर बात करें इसका एग्जाम्पल का, तो एग्जाम्पल क्या होगा, अब हम अनंत से स्टार्ट करें तो अनंत स्टार्ट कर दिए, कॉमा करिए, कॉमा के बाद यहाँ पर dash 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 तक। आगे हम लोग लिख सकते हैं कि -4 -3 -2 -1। ओके, यही ऋणात्मक पूर्णांक होगा ना। अब कुछ लोग कहेंगे इससे आगे नहीं होगा, नहीं भाई इससे आगे नहीं होगा, क्योंकि हमको ऋणात्मक लिखना है।
है ना, ऋण पूर्णांक लिख रहा है ना। चलिए, तो आशा करता हूँ ये भी अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए, ये तो सिंपल सिंपल चल रहा है। जब हम लोग सम या विषम में आते हैं ना, भाज्य या अभाज्य में आएंगे ना, ओके, उसके बाद परिमेय संख्या परिमेय संख्या में जब आएंगे तब हम लोग का कन्फ्यूजन बढ़ता है। इसमें तो सिंपल है, सब समझ में आ जाएगा। चलिए, तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगली संख्या पर चलते हैं। अगला संख्या का प्रकार क्या है? पूर्णांक। अगला क्या है? पूर्णांक। अब यहाँ पर देखिए डेफिनेशन के ऋण पूर्णांक, शून्य तथा धन पूर्णांकों का समूह क्या कहलाता है? पूर्णांक कहलाता है, है ना। अपनी सीधा सीधा भाषा में कह सकते हैं जितने संख्या हम लोग पढ़े ना, धन पूर्णांक, पूर्ण संख्या, ऋण पूर्णांक, अगर ये तीनों को मिला दें, है ना, तीनों को मिला दें तो क्या बन जाएगा? पूर्णांक बन जाएगा। तो जब पूर्णांक बन जाएगा तो क्या होगा? ऋण पूर्णांक, शून्य तथा धन पूर्णांकों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं? पूर्णांक कहते हैं। अर्थात अपनी भाषा में आते हैं, है ना, कि सभी संख्या, है ना, सभी संख्या तथा अंक पूर्णांक है। सभी संख्या या अंक पूर्णांक है यदि वह भिन्नात्मक न हो। अब भिन्नात्मक न हो मतलब भिन्नात्मक दशमलव में न हो, अतः क्या हो? दशमलव में न हो तो क्या हो जाएंगे? पूर्णांक हो जाएंगे। अब कोई भी पूर्णांक, कोई भी संख्या माइनस में होगी, शून्य होगी, अब +1 होगी, यही होगी ना। अब भिन्नात्मक होगी तो वह क्या पूर्णांक नहीं होगी, क्या हो जाएगी? भिन्नात्मक होगी, दशमलव में होगी। तो दशमलव में होगी तो क्या होगा? पूर्णांक नहीं होगा। अपने अपने सीधे सीधे भाषा में हम कह सकते हैं कि सभी संख्या तथा अंक पूर्णांक है यदि वह भिन्नात्मक न हो, मतलब दशमलव में न हो, उसमें दशमलव न लगा हो। और जब दशमलव नहीं लगा रहेगा तो क्या रहेगा? या तो माइनस में होगी, या तो प्लस में होगी, या तो शून्य होगी, कोई पूर्णांक तो होगी ना। चलिए, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ऋण पूर्णांक, तो पहले ऋण पूर्णांक को ही लिख देते हैं। तो अनंत से स्टार्ट करते हैं, dash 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 dash, -4 को लिखते हैं, -3 को लिखते हैं, कॉमा -2 को लिखते हैं, -1 को लिखते हैं, उसके बाद 0 कर देते हैं। अब ये तो शून्य भी हो गया। तथा धन पूर्णांक क्या होता है? 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है। अब इसको भी डैश डैश अनंत तक लिख देते हैं। तो क्या हुआ? ये हो गया ऋण पूर्णांक, ये हो गया शून्य, ये हो गया धन पूर्णांक। अब ये तीनों को मिला दे तो बन गया पूर्णांक। चलिए ठीक है, अब ये तो चारों हम लोग का क्लियर है। अब आगे चलते हैं। अब हम लोग का आगे आता है सम संख्या और विषम संख्या। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब अगला देखिए क्या है कि सम संख्या। सम संख्या की परिभाषा क्या है कि जो संख्या 2 से विभाजित होने वाली हो वह सभी संख्या सम संख्या होती है।
अब संख्या का मतलब यहाँ पे पूर्णांक, तो पूर्णांक हम लोग जानते हैं कि पूर्णांक में क्या होता है, ऋणात्मक संख्या, शून्य, धन पूर्णांक। अब कोई भी संख्या हो सकती है जो 2 से विभाजित होगी वो क्या होगी, सम संख्या होगी। चलिए समझने वाली दूसरा बात है, अर्थात यहाँ पर है कि जो संख्या 2 से विभाजित हो जाए वह सम संख्या है। अपनी भाषा में हम कह सकते हैं कि ठीक है, जो संख्या 2 से विभाजित हो वह सम संख्या है। चलिए ठीक है, तो हम इस आधार पर कह सकते हैं कि क्या शून्य एक सम संख्या है, है ना, एक सम संख्या है। तब सबसे छोटी सम संख्या 0 या 2, तब क्या होगा, तब सबसे छोटी संख्या है ना, तब सबसे छोटी सम संख्या 0 होगी कि 2 होगा, आखिर क्या होगा। तो देखिए हम लोग क्या लिखे हैं कि हम लोग का जो पूर्णांक होता है क्या होता है, अनंत से लेकर -4 -3 ऐसे होता है। अब हम लोग सम की बात करें तो इसमें सम क्या होगा, सम हमारा क्या हो जाएगा 4, जो 2 से विभाजित तो होगा ना 4, ठीक है, -2, 2 से विभाजित तो होगा ही, है ना, बशर्ते इसका जो वैल्यू होगा, अगर 2 से इसको विभाजित करें तो -2 आएगा, इसको भी -1 विभाजित करें तो -1 आएगा। अगला जब देखें तो देखिए 0, अब यहाँ पर 2 और 4, तो 0 एक सम संख्या है आपका, 0 एक सम संख्या है, क्यों कि 0 2 से विभाजित तो होगा ही होगा, सभी संख्याओं से विभाजित हो जाएगा, क्योंकि 0 में किसी भी संख्या से भाग करिए भाग करिए तो क्या होगा, 0 ही उसका मान आएगा। तो 0 क्या है एक, तो 0 हम लोग का ये सम संख्या है, 0 एक सम संख्या है। चलिए तो ठीक है, अब आगे देखें तो 2 भी हमारा क्या है, सम संख्या है, 4 भी क्या है, सम संख्या है, ठीक है। अब अगर बात करें तो इसके अगर पीछे आए तो 4 के बाद -5 आएगा, फिर -6, तो जो -6 होगा, -6 क्या होगा, ये तो सम संख्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऋणात्मक 0 और धन पूर्णांक सभी सम संख्या के श्रेणी में आ रहे हैं जो 2 से विभाजित हो जाए। तो यहाँ पर हम लोग का आंसर क्या होगा, 0 क्या है, सम संख्या है। चलिए इसका आंसर नीचे हम लोग दे रहे हैं कि सबसे छोटी सम संख्या क्या होगी, तो सबसे छोटी संख्या सम संख्या मतलब सभी पूर्णांकों में सबसे छोटी सम संख्या हम क्या कह सकते हैं कि ज्ञात नहीं कर सकते। क्यों ज्ञात नहीं कर सकते, ज्ञात नहीं कर सकते क्यों, क्योंकि अगर यहाँ पर देखिएगा, अगर -6 लिखें इससे भी छोटा आएगा, अगर इससे भी छोटा तो -8, इससे भी छोटा तो -10 सम संख्या, मतलब इससे भी छोटा तो आता जाएगा ना अनंत तक। अगर आपसे कहा जाए कि सबसे बड़ी सम संख्या, तो सबसे बड़ी सम संख्या तो ज्ञात नहीं किया जा सकता ना, तो इसी प्रकार सबसे छोटी सम संख्या भी ज्ञात नहीं किया जा सकता। बशर्ते हम लोग अगला देखिए कंडीशन क्या होता है कि सबसे छोटी पूर्ण सम संख्या, सबसे छोटी पूर्ण सम संख्या, तो पूर्ण संख्या हम लोग जानते हैं क्या होता है कि 0 से लेकर अनंत तक, 0 1 2 3 4 अनंत तक जाता है। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या की बात करें तो यहाँ पर हम 0 को लिख सकते हैं, क्योंकि 0 क्या है, पूर्ण संख्या में सबसे छोटी पूर्ण संख्या है, मतलब सम संख्या है। अगर सबसे छोटी धनात्मक सम संख्या की बात करें तो हाँ, यहाँ पर 2 हो सकता है, 2 हो सकता नहीं होगा, क्यों कि सबसे छोटी धनात्मक सम संख्या पूछा है, तो धनात्मक क्या होगा, धनात्मक हमारा धन पूर्णांक, तो 1 2 3 4 5 अनंत तक जाता है, तो सबसे छोटी धन पूर्णांक हम लोग का 2 होगा। अगर बात की जाए सबसे छोटी सम संख्या की, तो सबसे छोटी सम संख्या हम ज्ञात नहीं कर सकते, ना ही सबसे बड़ी सम संख्या ज्ञात कर सकते हैं। और सबसे छोटी पूर्ण संख्या की बात करें तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या 0 होगा। और ठीक है, यहाँ पर 0 की बात की जाए तो 0 सभी संख्याओं से विभाजित हो जाएगा और यह अनगिनत सम संख्या होगा, क्योंकि 4 को लें तो यह 2 बार में विभाजित, 2 दूना के 4, 2 बार में भी, मतलब एक बार में विभाजित हो गया 2 से। लेकिन अगर 0 को की भाग करें 0 में तो जितनी बार भाग करे उतनी बार भाग जाएगा, क्योंकि हर बार इसका मान 0 ही आएगा। तो ये अनगिनत सम संख्या है 0। चलिए, आशा करता हूँ कि इतनी जानकारी आप लोगों को हुई होगी। और आगे बढ़ते हैं हम लोग विषम संख्या पे। चलिए तो आगे विषम संख्या को देखते हैं। अगला विषम संख्या है। विषम संख्या में क्या है कि जो संख्या 2 से विभाजित नहीं होती है, ठीक है, मतलब 2 से ना कटे, तो 2 से कौन सी संख्या नहीं कटेगी, तो 2 से आपका क्या, 2 से 1 नहीं कटेगा, 3 नहीं कटेगी, है ना, 5 नहीं कटेगी। तो वह संख्या जो 2 से विभाजित ना हो, 2 से विभाजित ना हो उसे क्या कहते हैं, विषम संख्या कहते हैं, है ना। अब यहाँ पर अथवा जिस संख्या के अंतिम अंक 2 से नहीं विभाजित हो, मतलब कटे। अब कोई संख्या आपको दे दिया जाए, अगर हम 39 दे दें तो लास्ट वाला जो 9 है 2 से कटेगा नहीं कटेगा, तो अंतिम अंक अगर 2 से नहीं कटता है तो वह संख्या क्या हो जाएगी, विषम संख्या हो जाएगी। यदि अंतिम अंक 2 से कट जाता है तो वह सम संख्या हो जाएगी, है ना। कितना भी बड़ा संख्या हो आपका, अगर अंतिम वाला अंक इकाई अंक आपका 2 से विभाजित हो जाता है तो वह संख्या क्या होगी, सम संख्या हो जाएगी। अगर कितना भी बड़ा अंक दे दे, अगर इकाई वाला अंक उस 2 से ना कटे तो क्या हो जाएगा, वह विषम संख्या हो जाएगा। तो कहने का मतलब यही है कि विषम संख्या कहते हैं जो संख्या 2 से विभाजित नहीं होती है और जिसका अंतिम वाला अंक, जिस संख्या का अंतिम वाला अंक 2 से नहीं विभाजित या कटे, उसे क्या कहते हैं, विषम संख्या कहते हैं। अर्थात अपने शब्द में आ जाए, प्रत्येक सम के बाद विषम, है ना, प्रत्येक सम के बाद विषम तथा प्रत्येक विषम के बाद सम आता है, है ना। तो अगर बात करें यहाँ पर हम, अगर कोई संख्या लिख दें 1 2 धन पूर्णांक को लिखें 1 2 3 4 5 6। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे 2 से कौन संख्या कट जाएगी, तो 2 से 1 थोड़ी कटेगा, 3 नहीं कटेगा, 5 नहीं कटेगा, अब आगे 7, तो क्या होगा, प्रत्येक विषम के बाद या सम के बाद, तो प्रत्येक विषम के बाद सम संख्या और प्रत्येक सम के बाद विषम संख्या, है ना, प्रत्येक सम के बाद विषम संख्या, तो प्रत्येक सम के बाद विषम संख्या और प्रत्येक विषम के बाद सम संख्या, है ना। तो प्रत्येक सम के बाद विषम संख्या तथा प्रत्येक विषम के बाद सम संख्या आता है। चलिए आशा करता हूँ ये विषम संख्या भी आपको समझ में आया होगा, लेकिन इससे भी अगर विस्तृत हम लोग चर्चा करें विषम संख्या के बारे में तो इसका भी सम संख्या के तरह इसका भी विस्तृत चर्चा होगा। चलिए आगे हम लोग विषम संख्या के एग्जाम्पल की बात करें तो विषम संख्या क्या होता है। विषम संख्या एक, देखिए धनात्मक में क्या हो जाएगा 1 3 5 7 9, मतलब क्या होगा कि अगर आप दो दो को जोड़ते जाएं तो विषम संख्या अगली विषम संख्या प्राप्त हो जाएगी, है ना। अगर ये n बराबर हम मान लें 1 है, है ना, तो n में अगला क्या जोड़िए, अगला 2 को जोड़ दीजिए, तो n plus 2 क्या होगा, अगली विषम संख्या हो जाएगी। यदि n एक विषम संख्या है तो n plus 2 अगली विषम संख्या होगी। अब अगला ऋणात्मक में पूर्णांक में बात करें तो अनंत से जाएगा तो -9, -7, -5, -3, -1, ये क्या हो जाएगा ऋणात्मक विषम संख्या, ये आपका धनात्मक विषम संख्या। चलिए अब यहाँ पर हम दर्शा दिए हैं तो इसमें विषम संख्या क्या होगा, तो 3 हमारा होगा, तो 3। अगला विषम संख्या क्या होगा, तो -1, अगला विषम संख्या 1, अगला 3, इसी प्रकार अगला अगर 4 के बाद 5 आएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये बनता है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी विषम संख्या ज्ञात करिए। अब आप खुद ही बता सकते हैं कि सबसे बड़ी विषम संख्या और सबसे छोटी विषम संख्या यहाँ पर क्या हो सकती है। अब यहाँ पर हम सबसे बड़ी विषम संख्या की बात करें तो इनफाइनाइट अनंत होगा। अगर यहाँ पर सबसे छोटी की बात करें तो देखिए 1 से छोटा भी तो है -1, इससे भी छोटा -3 है, इससे भी छोटा -5 है, मतलब सबसे छोटा ज्ञात तो नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, ज्ञात नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता, किया जा सकता। ओके, अब अगला ये बता सकते हैं कि सबसे छोटी धन पूर्णांक विषम संख्या। हाँ, ये बता सकते हैं कि सबसे छोटी धन पूर्णांक विषम संख्या के बारे में, तो ये हम निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि धन पूर्णांक में 1 होगा। तो ये क्या होगा, 1 होगा। चलिए आशा करता हूँ कि विषम संख्या भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब अगली संख्या के प्रकार पर पढ़ते हैं। तो आगे हम लोग क्या करेंगे कि परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, सहभाज्य संख्या। अब हम लोग क्या करेंगे अभी 7 प्रकार के संख्याओं का अध्ययन करेंगे, यानी इसको समझेंगे क्या होता है। तो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है हमारी भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या। अब इन सब के बारे में हम लोग विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो इसीलिए अब क्या करते हैं कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, क्योंकि ज़्यादा वीडियो लेंथी हो जाएगा, ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो आप लोगों का भी मन नहीं लगेगा। तो इसीलिए कोई भी काम हो ज़्यादा अत्यधिक हो जाए तो अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए इस वीडियो को 2 पार्ट में हम बना रहे हैं। तो पहला पार्ट में हम लोग का क्या कवर हुआ था, धन पूर्णांक, पूर्ण संख्या, ऋण पूर्णांक, पूर्णांक, सम संख्या और विषम संख्या। इसको हम बहुत अच्छे से कवर किए हैं और हम अच्छे से अच्छा करने की दूसरे वीडियो में अच्छे से अच्छा अपना योगदान देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो टाइप 2 का यानी भाग 2 का जो वीडियो आएगा आप तक नहीं पहुंच पाएगा, तो उस वीडियो का मेहनत जो हम मेहनत करेंगे उसका फल हमको नहीं मिल पाएगा। क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा तो हमें भी उस मेहनत का फल मिलेगा, मतलब हमको भी अच्छा लगेगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद, मस्त रहिए।